हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। आज के इस video में मैं आप लोग के साथ में शेयर करूंगी Crush Georgette Fabric की कटिंग बहुत ही आसान तरीके से, और इससे मैं बनाने वाली हूं A Line Dress. ये जो फैब्रिक आप देख रहे हैं ये मैंने ओनली फिफ्टी रुपीज़ में ख़रीदा था। जो लेफ़्ट ओवर फैब्रिक्स होते हैं दुकानों में वो आपको काफ़ी कम रेट्स में मिल जाते हैं, तो उससे मैंने ये फैब्रिक लिया था। और ये लाइनिंग वाला फैब्रिक है जो कि क्रेप का है, मैंने इसे तीन मीटर लिया है। और जो मेन फैब्रिक मेरा क्रश फैब्रिक है वो भी लगभग मेरा ढाई से तीन मीटर मुझे ओनली फिफ्टी रुपीज़ में मिल गया था। तो इससे मैं बनाने वाली हूँ A Line Dress. इसके लिए मैंने पहले लाइनिंग वाला फैब्रिक ले लिया है जिससे कि मैं बनाऊंगी अपर बॉडी पार्ट, यानी हम पहले चोली वाला पार्ट कट करेंगे। इसे फोर फोल्ड में मैंने रख लिया है। इसकी जो लेंथ है मैं रखने वाली हूँ साढ़े सोलह इंच, तो ये तैयार होकर साढ़े पंद्रह इंच का आ जाएगा। यहाँ से मैं रख रही हूँ शोल्डर साढ़े छः इंच, आप आपके मेजरमेंट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ पर क्योंकि बैक नेक मैं सेवन इंच रखने वाली हूँ इसीलिए मैंने साढ़े छः इंच शोल्डर रखूँगी। आर्म होल जितना आपका चेस्ट है उसका चौथा पार्ट लेके माइनस वन कर लीजिए, तो यहाँ पर आर्म होल मेरा आठ इंच आता है, तो मैं यहाँ पर आठ इंच ले रही हूँ। इसके बाद में हम लगाएंगे फिटिंग का निशान जो कि मैं दस इंच पर लगाऊंगी और यहाँ पर एक इंच मैं मार्जिन छोड़ दूंगी। जो वेस्ट है वो वहाँ पर मैं निशान लगाऊंगी नाइन इंच का, और उसके आगे भी एक इंच हम मार्जिन का लेंगे और अब इन निशानों को मिला लेंगे, यानी मार्जिन वाले को और फिटिंग वाले निशानों को आपस में मिला लेंगे। अब इसके बाद मैं नेक की विड्थ रखने वाली हूँ ढाई इंच और इसकी लेंथ में रखने वाली हूँ साढ़े छः इंच। और यहाँ पर मैं फ्रंट नेक में सिंपल वी नेक बनाने वाली हूँ। निशान मैं अभी लगा रही हूँ, बाद में मैं इसकी कटिंग करूँगी। यहाँ पर हाफ इंच शोल्डर डाउन करेंगे और इसे हम नेक विड्थ से मिला लेंगे इस तरीके से। और उसके बाद में बैक आर्म होल के लिए डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे। फिर यहाँ से हमें लेना है सेंटर, तो फिर एक निशान सेंटर पर लगाएंगे। और अब इन निशानों को मिला के पहले हम बैक आर्म होल का शेप दे देंगे इस तरीके से। बहुत ही आसान तरीके से आप बैक आर्म होल का और फ्रंट आर्म होल का निशान लगा सकते हैं। अब यहाँ पर एक इंच पे निशान लगाएंगे और इस एक इंच से हम गहराई में फ्रंट आर्म होल का निशान लगा लेंगे इस तरीके से। और अब यहाँ पर एक छोटा सा नॉच लगा के मैं इसे कट कर लूँगी इस तरह से। और अभी हमने बैक आर्म होल कट किया है, नीचे से जो जॉइंट है उसे भी हम कट कर लेंगे और हम फिर फ्रंट आर्म होल की भी कटिंग कर लेंगे। अब इसके बाद में मैंने लाइनिंग वाला फैब्रिक लिया, आप देख सकते हैं खड़े में मैंने इसे रखा हुआ है और इसे मैंने इस तरह से फोर फोल्ड में कर लिया है। टोटल लेंथ इस ड्रेस की रहेगी 50.5 इंच, जिसमें से कि 15.5 इंच जो है मैंने अपर बॉडी पार्ट का निकाल लिया है और जो घेर है वो मुझे 35 इंच तैयार चाहिए है। यहाँ पर लाइनिंग वाला फैब्रिक मैं 35 इंच इसकी लेंथ का रखूँगी और नीचे से मैं इसे फोल्ड कर लूँगी तो ये लगभग 34 इंच मेरा लाइनिंग वाला फैब्रिक रहेगा। तो यहाँ पर 35 इंच पर मैं निशान लगा रही हूँ। जितनी फुल लेंथ रखनी है उसमें से जो चोली वाला पार्ट है उसको माइनस करेंगे और उसके बाद हम घेर वाला पार्ट लेते हैं। अब देखिए हमारी जो कमर है वो हमने ली थी 9 इंच फिटिंग प्लस एक इंच हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन, तो इतने पर ही मैं यहाँ पर निशान लगाऊंगी, यानी कि 10 इंच पर। जितनी भी आपकी कमर है उसका चौथा भाग लीजिए और उसमें प्लस वन इंच लेकर यहाँ पर एक निशान लगा लीजिए और फिर उसके बाद में तिरछा उसे नीचे मिला लीजिए। यहाँ से लगभग दो से तीन इंच आपको ऊपर से लेना है और इस तरह से शेप जो है वो बना लेना है ताकि हमारा जो घेर है वो नीचे लटके नहीं, उसका जो है राउंड शेप बराबर दिखे। इस तरफ से ओपन है, इस तरफ से फोल्डेड है, हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अब दोनों पार्ट मेरे कंप्लीट हो चुके हैं। अब यहाँ पर मैंने ये मेन फैब्रिक लिया है और इसे मैंने फोर फोल्ड में इस तरह से रख लिया है और पिनअप कर लिया है क्योंकि ये जो फैब्रिक है काफ़ी फूला फूला सा रहता है इसीलिए। अब इसकी मैंने जो लेंथ है वो 36 इंच रखी है क्योंकि मुझे तैयार चाहिए 35 इंच। नीचे से मैं पीको करूँगी और ऊपर से हमें स्टिचिंग के लिए हाफ इंच लगेगा। अगर आप नीचे से फोल्ड करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना होगा और नीचे जो फैब्रिक बचा हुआ है उससे मैं बना लूँगी इसकी स्लीव। तो इस तरीके से मैंने ये फैब्रिक ले लिया है। अब यहाँ पर देखिए लाइनिंग वाले फैब्रिक को मैं ले रही हूँ और इस तरह से मैं लाइनिंग वाले फैब्रिक को फोल्डेड वाले साइड से फोल्डेड वाले साइड को मिलाते हुए इस तरह से अच्छे से रख लूँगी क्योंकि इसे भी मैं ए लाइन शेप में ही कट करने वाली हूँ। और जो लाइनिंग वाला फैब्रिक है मैं उसे मोड़ूंगी तो वो एक इंच छोटा हो जाएगा और मेन फैब्रिक को मैं पीकू करूँगी, इसीलिए मैंने उसमें ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं लिया है। तो इस तरीके से पहले मैं इसे रख लूँगी। अब आप देख सकते हैं कि फैब्रिक हमारे पास काफ़ी कम है तो पहले मैं इसकी कटिंग नहीं करूँगी, मैं इसी तरह से इसे पहले मैं निशान लगा लूँगी एक, यहाँ से इसे मिला लूँगी उस कॉर्नर पे। इस तरह से हमें मिला लेना है। मिलाने के बाद में पहले हम चोली वाले पार्ट को रखकर देखेंगे कि जो बचा हुआ हमारा इस तरफ में फैब्रिक है यहाँ पर हमारी चोली निकलेगी या नहीं। और इस तरीके से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक जो पार्ट है वो फोल्डेड निकलेगा और एक ओपन निकलेगा फ्रंट से। तो यहाँ पर इस तरीके से हमें रखना है। देखिए फोल्डेड वाला साइड मैंने उस तरफ में रखा है जहाँ पर कि किनोर आई है हमारी, है ना, इस तरफ में इस तरीके से हमें निकालना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चोली वाले पार्ट को जब मैंने रखा है तो चौड़ाई में फैब्रिक आप देख लीजिए कि जो लाइन है उसके इस तरफ तक आ रहा है। तो मैं क्या करूँगी, अब बिल्कुल इस लाइनिंग के किनारे से मैं यहाँ पर निशान लगाऊंगी ताकि मेरी जो चोली वाला पार्ट है वो भी आसानी से निकल सके। और यहाँ पर ये भी आपको ध्यान रखना है कि इस तरीके से जब आप निकालेंगे तो एक पार्ट आपका फोल्डेड साइड से निकलेगा और एक ओपन वाले साइड से निकलेगा चोली वाले पार्ट का। उसको कैसे हम स्टिच करेंगे वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी।
अभी यहाँ पर देखिए इस तरह से पहले हम इसे कट कर लेंगे, लाइनिंग वाले फैब्रिक को रखकर मेन फैब्रिक को। इस तरीके से पहले चोली वाले पार्ट को मैं कट करूँगी और फिर मैं लाइनिंग वाले पार्ट को इस तरह से कट कर लूँगी इसके बिल्कुल किनारे से, यहाँ से इस तरह से। और यहाँ पर भी हमें ऊपर तिरछा लेना है, मैंने अभी कम लिया है लेकिन बाद में मैंने देखा था कि काफ़ी साइड से लटक रहा था, तो कम से कम चार से पाँच इंच आपको यहाँ पर इस फैब्रिक को ऊपर तक कट करना होगा घेर वाले साइड से। तो अब यहाँ पर ये जो फैब्रिक है इससे मैं बनाऊँगी स्लीव्स और ये इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये जो फोल्डेड वाला पार्ट है, यानी कि ये जो पूरा पार्ट निकला है ये मैं बनाऊंगी बैक पार्ट इससे, और जो ओपन वाला पार्ट निकला है पहले मैं देखिए इसे जो लाइनिंग वाला फैब्रिक है उसे कट कर लूँगी और इस तरीके से देखिए ये मेरा बैक पार्ट हो जाएगा। और जो ओपन वाला साइड है जिसमें कि दो पीसेस निकले हैं मेन फैब्रिक के इस तरीके से, तो इसे मैं बनाऊंगी फ्रंट पार्ट। इसकी स्टिचिंग का वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी कि इसकी स्टिचिंग मैंने किस तरह से की है। बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगी इसकी स्टिचिंग कैसी करनी है। अब मैं यहाँ पे फ्रंट आर्म होल की भी कटिंग कर लूँगी और अभी सिर्फ मैं लाइनिंग में फ्रंट आर्म होल की कटिंग करूँगी, मेन फैब्रिक में मैं अभी कोई भी कटिंग नहीं करने वाली हूँ क्योंकि पहले मैं उसे बीच से ज्वाइन करूँगी। अब यहाँ पर नेक विड्थ रख रही हूँ मैं ढाई इंच और इसकी लंबाई में रख रही हूँ साढ़े छः इंच। फ्रंट पार्ट का नेक है ये, तो यहाँ पर इस तरह से आप चाहे बॉक्स बना लीजिए या सिंपल आप वी नेक बना लीजिए। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर वी नेक बनाने वाली हूँ, तिरछी लाइन यहाँ पर बना लूँगी और हल्का सा यहाँ से आप देखिए एक कर्व देते हुए मैं इसे वी शेप नीचे में दे दूँगी। तो इस तरीके का नेक जो है बहुत सुंदर लगता है बनने के बाद में। और फिर इसके बाद में मैं इसकी इस तरह से देखिए कटिंग कर लूँगी, एकदम वी नहीं रखना है, हल्का सा कर्व हमें बीच में देना है। ये मेरा नेक जो है ये कट हो चुका है। बैक पार्ट में भी देखिए सेम ढाई इंच की चौड़ाई रखूँगी और इसकी लंबाई में रखने वाली हूँ सात इंच। और इसके बाद यहाँ पर बॉक्स तैयार करूँगी। बैक नेक मैं सिंपल ही रखने वाली हूँ। इस तरह के फैब्रिक में आप सिंपल ही नेक रखें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि अगर स्टिचिंग के टाइम में आपने सावधानी नहीं रखी तो जो फैब्रिक है वो पूरा स्ट्रेच हो जाता है। इसीलिए आप स्टिचिंग का वीडियो उसका ज़रूर देखिएगा ताकि आपका जो फिटिंग है वो परफेक्ट आए और जो ड्रेस है वो भी आपका परफेक्ट बने। अब यहाँ पर मैंने इसे कट कर लिया है और ये बैक पार्ट भी मेरा कट हो हो तो इस तरीके से कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.